तो दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2021 में आई मूवी 200 Halla Ho को। इसकी रेटिंग्स की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये अभी जल्द ही रिलीज हुई है, तो रेटिंग्स ऊपर नीचे हो रही हैं। मैं मूवी को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। और जिन्होंने सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। और अगर आप मेरे थोड़ा और करीब आना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की शुरुआत में हम समीर देशपांडे नाम के पुलिस ऑफिसर को देखते हैं जो कि कोर्ट में एक केस की सुनवाई के लिए जा रहा होता है, लेकिन तभी वो देखता है कि औरतों की भीड़ मुंह को ढके हुए कोर्ट से बाहर भागते हुए आ रही हैं। ऑफिसर समीर जब कोर्ट के अंदर जाता है तो देखता है कि हर जगह मिर्ची पाउडर पड़ा हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे उसी से कोर्ट में होली खेली गई हो। जब वो थोड़ा और आगे बढ़ता है तो देखता है कि कोर्ट के बीचों बीच बल्ली चौधरी नाम के आदमी की लाश पड़ी हुई थी। उसे देखने से लग रहा था कि उसका काफी बेरहमी से खून किया गया है। अब तहकीकात के लिए वहां पर पुलिस कमिश्नर आ जाते हैं और वहां हुए हादसे का जायजा लेने लगते हैं। वहीं पर मौजूद सब इंस्पेक्टर पाटिल बताता है कि करीब 200 औरतें कोर्ट में अचानक से घुस आईं और फिर उन्होंने हम पर मिर्ची पाउडर फेंका। उसके बाद वो बल्ली को मारने लगी। उसे इतना मारा कि उसकी उंगलियां गायब हैं और उसका सामान भी काट डाला है। सामान से आप समझ ही गए होंगे कि मर्द का कौन सा सामान काटा गया होगा। न्यूज चैनल में बातें चल रही होती हैं कि बल्ली चौधरी को कोर्ट में पेशी के लिए लाया गया था, लेकिन 200 औरतों ने वहां आकर उसे जान से मार डाला। लेकिन मारने की वजह क्या थी ये अभी किसी को भी नहीं पता। अब कमिश्नर कहता है कि ये जो खून हुआ है वो हमारे पुलिस डिपार्टमेंट पर सवाल खड़े कर सकता है, इसीलिए हमें जल्द से जल्द इस केस को निपटाना ही होगा, वरना डिपार्टमेंट की बहुत बदनामी हो सकती है। वो कहता है कि ये मुद्दा जातिवाद भी बन सकता है क्योंकि मारने वाली औरतें राही नगर की थीं और वहां पर निचली जात के लोग ही रहते हैं और मरने वाला ऊंची जात का है, तो इससे पहले कि ऐसा कोई मुद्दा बने तुम्हें ये केस खत्म करना ही होगा। अब हम आशा नाम की लड़की को देखते हैं जिससे कि उसकी माँ कह रही होती है कि वो ये बस्ती छोड़कर वापस शहर चली जाए, पर वो उनकी बातें नहीं सुन रही होती। वो कहती है कि हमने जो भी किया है वो गलत नहीं है और भागने से कुछ नहीं होने वाला, पुलिस को हमारी बातें सुननी ही पड़ेंगी। इसके बाद हम विट्ठल डांगले नाम के आदमी को देखते हैं जो कि एक रिटायर्ड जज होता है। उनका नेचर ऐसा था कि उनको हर आर्टिकल और कॉन्स्टिट्यूशन के हर शब्द मुंह जबानी याद थे और वो बहुत ही जाने माने जज रह चुके थे। उनके लिए देश का कॉन्स्टिट्यूशन ही उनका धर्म था और उसी के आधार पर ही वो सभी को न्याय देते थे। अब एसआई पाटिल पुलिस फोर्स लेकर राही नगर पहुंच जाता है और सभी औरतों को इकट्ठा होने को कहता है। वो कहता है कि जिसने भी बल्ली चौधरी को मारा है वो सामने आ जाए तो बाकी लोग बच जाएंगे।
वहाँ की औरतें उसे कोई भी जवाब नहीं देती और उसकी कही हुई कोई भी बात नहीं मान रही होती। वहीं आशा अपने घर से निकलकर पुलिस के सामने जाने लगती है तो उसे उसकी माँ और कुछ औरतें रोक देती हैं, ये कहकर कि तुम्हें इन सब चीजों से अभी दूर रहना है ताकि तुम बाहर से ही लड़ाई को लड़ सको। एसआई पाटिल बस्ती की औरतों के साथ काफी बुरे तरीके से बात करता है और फिर अपनी पुलिस पावर का इस्तेमाल करके बस्ती से पांच औरतों को जबरदस्ती उठाकर लेके चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि आशा बस्ती के कुछ लोगों को लेकर पुलिस स्टेशन जाती है और औरतों से मिलने की मांग करती है, पर एक पुलिस कांस्टेबल उसे थप्पड़ मारकर बाहर भगाने लगती है। तभी वहां पर एक और लेडी पुलिस आती है और उसे थोड़ा प्यार से समझा बुझाकर वापस भेज देती है। अब हम देखते हैं कि जेल में औरतों को वस्त्रहीन करके बेरहमी से पीटा जा रहा होता है और उनसे पूछताछ की जा रही होती है। एसआई पाटिल उनको बिना कपड़ों के देख अपनी नजरें नहीं झुकाता, बल्कि गंदी नजर से ही देख रहा होता है। अब सीन फिर डब्ल्यूआरसी यानी वुमेन राइट कमीशन पर शिफ्ट होता है, जहां हम डब्ल्यूआरसी की हेड पूर्णिमा को देखते हैं। उनके पास देशमुख नाम के आदमी का कॉल आता है और उन्हें कहता है कि आपके इलेक्शन टिकट का इंतजाम हो गया है। अभी हाल ही जो नागपुर में औरतों ने जिसका खून किया है उसके बलबूते आप इलेक्शन टिकट ले सकती हैं, इसीलिए आप इस केस के जरिए जो कर सकती हैं वो करिए। पूर्णिमा अब अपने असिस्टेंट से कहती है कि हमें एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनानी होगी जिसका काम इस केस के सारे सबूत को इकट्ठा करना होगा और उसे ही कोर्ट में पेश किया जा सकता है, जिससे कि हम औरतों की मदद कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि आशा और बस्ती के बाकी लोग पुलिस स्टेशन के सामने औरतों को छोड़ने के नारे लगा रहे होते हैं। तभी वहां पर एक नेता टाइप आदमी आता है और बस्ती को अपने लोग बताकर उन्हें सपोर्ट देने की बात करता है। वो पूरे भौकाल से पुलिस स्टेशन के अंदर जाता है और औरतों की रिहाई के लिए बात करने लगता है। एसीपी देशपांडे कहता है कि तुम अगर बाहर खड़े लोगों के लीडर हो तो तुम्हें ही अरेस्ट करना होगा, क्योंकि हमें लीडर की ही तलाश थी। अब ये सुनकर नेताजी की सारी नेतागिरी निकल जाती है और वो अपने लोगों को ही अपना मानने से इनकार करने लग जाते हैं। इससे हमें ये पता चलता है कि ये चुटपुटिया नेता तब तक आपका साथ देने के लिए आगे रहते हैं जब तक उनका फायदा हो रहा हो, क्योंकि उन्हें तो बस इलेक्शन जीतने से मतलब होता है। तो नेता की जाति देखकर उसे अपना ना समझें, क्योंकि नेता कभी किसी का नहीं होता। आशा जब वापस अपने बस्ती पहुंचती है तो वहां उमेश नाम के आदमी को देखती है, जो कि पेशे से एक वकील होता है और बस्ती वालों का केस लड़ने के लिए आया होता है। उनकी बातों से हमें पता चलता है कि वो दोनों एक दूसरे को जानते हैं और उमेश आशा का टीचर रह चुका है। आशा की आंखों से पता लगता है कि उन दोनों के बीच कभी प्यार के फूल भी खिला करते थे। अब हम देखते हैं कि पूर्णिमा विट्ठल डांगले से मिलती है, क्योंकि वो चाहती थी कि वो ही फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को लीड करें। विट्ठल साहब पूछते हैं कि इस कमेटी में और कौन-कौन है, तो पूर्णिमा बताती है कि इस कमेटी में तीन लोग और हैं। पहले तो अनवर शेख हैं, जो कि एक लॉयर हैं और वो माइनॉरिटी केसेस को हैंडल करते हैं।
दूसरे फिर आते हैं अपना अफसर है जो कि नागपुर यूनिवर्सिटी में मैथ्स पढ़ाते हैं। फिर तीसरी है पूर्वा साहनी जो कि एक सीनियर रिपोर्टर हैं और इनका मानना है कि ऑन फील्ड इन्वेस्टिगेटेड जर्नलिज्म ही असली जर्नलिज्म होता है और बाकी एसी ऑफिसर्स में बैठकर तो सिर्फ फेक न्यूज ही बनाई जाती है। हम देखते हैं कि अब फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की मीटिंग शुरू हो जाती है, जहां विट्ठल साहब कहते हैं कि इस ग्रुप का काम सिर्फ केस के फैक्ट्स को ढूंढना और इस केस से जुड़ा जो भी दोषी है उसे सिस्टम के सामने लाना है। अब हम सीन देखते हैं जहां उमेश आशा से पूछता है कि तुम पहले बिना बताए क्यों चली गई थी। आशा कहती है कि मैं निचली जात से हूँ और तुम ऊंची जात से हो, तो जाहिर है कि हमारा कोई भी फ्यूचर नहीं था और तुम्हारे घर वाले शायद ही एक निचली जात की लड़की को अपनाते, इसलिए मैंने दूर होना ही सही समझा। उमेश कहता है कि मैं अब अपने मम्मी पापा के साथ नहीं रहता और मैं उन लोगों के केस लड़ता हूँ जो फीस नहीं दे सकते या जिनका कोई केस नहीं लेता, तो अगर समाज को बदलना है तो शुरुआत खुद से ही करनी पड़ती है। ये बात सुनकर आशा के मन में उमेश के लिए फिर से प्यार के फूल खिलने लग जाते हैं। अब फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बल्ली चौधरी की बॉडी देखने पोस्टमार्टम हाउस जाती है। वहां डॉक्टर उन्हें बताता है कि इस पर सत्तर से भी ज्यादा बार हमला किया गया है और कुछ हमले ऐसे थे कि इसकी हड्डियां भी टूट गईं और यहां तक कि इसका औजार भी काट डाला गया। विट्ठल साहब नोटिस करते हैं कि रिपोर्ट में से ब्लड रिपोर्ट गायब थी। डॉक्टर घबराते हुए कहता है कि ब्लड रिपोर्ट में अल्कोहल पाया गया था, इसीलिए वो इस रिपोर्ट में नहीं है। यहाँ इससे ये पता चल रहा था कि बल्ली को जेल में भी दारू मिल रही थी और मरने से पहले उसने दारू पी रखी थी, तो पुलिस की ये गलतियां सामने ना आए इसलिए ब्लड रिपोर्ट गायब कर दी गई थी। अब अनवर शेख विट्ठल साहब को बताता है कि राही नगर से 10 साल पहले बल्ली के खिलाफ एक एफआईआर रिपोर्ट हुई थी, लेकिन फिर उसके बाद 10 साल तक कोई भी रिपोर्ट नहीं हुई और फिर हाल ही में एक साथ ही 40 एफआईआर उसके खिलाफ दर्ज हुई। इसके चलते पुलिस को बल्ली को गिरफ्तार करना ही पड़ा। विट्ठल साहब कहते हैं कि अगर हमें इस केस के बारे में और भी ज्यादा कुछ जानना है तो हमें राही नगर के लोगों से पूछताछ करनी होगी, तभी हमें असली मुद्दा पता चल पाएगा। अब अनवर शेख और अभिनव अफसर बस्ती में जाकर लोगों से पूछताछ करने लग जाते हैं, पर उन्हें कोई भी कुछ भी नहीं बता रहा होता। ऐसा लग रहा होता है कि जैसे बस्ती वालों ने कसम खा ली हो कि कुछ भी हो जाए लेकिन अपने अंदर छुपे सच को बाहर नहीं आने देंगे। अब हम देखते हैं कि पूर्वा आशा को विट्ठल साहब के पास लाई होती है और कहती है कि ये आपसे कुछ बात करना चाहती है। आशा कहती है कि हमारी कोई भी मदद नहीं कर रहा है और हमारी बस्ती की औरतों को जेल होने वाली है, तो उनको बचाने के लिए आप उनकी मदद कर सकते हैं क्योंकि आप भी तो दलित परिवार से ही आते हैं। विट्ठल साहब उसे टोकते हुए कहते हैं कि यहाँ आप मेरी या अपनी जाति की बात मत करिए, अगर आपको मर्डर से रिलेटेड बात करनी है तो वही करिए। आशा गुस्से में कहती है कि जब मैं दलित परिवार से हूँ तो क्यों ना बोलूं कि मैं दलित हूँ। हमें हर पल अपनी औकात याद दिलाई जाती है। हम पुलिस स्टेशन जाते हैं तो हमें थप्पड़ मार के और गंदी गंदी गालियां देकर बाहर निकाल दिया जाता है, तो हम अपने दलित होने का मुद्दा क्यों ना बनाएं। विट्ठल साहब कहते हैं कि मैं न्याय देते समय कोई भी धर्म या जाति को नहीं मानता और मेरे लिए हमारे देश का संविधान ही मेरा धर्म है।
अब हमें कोर्ट का सीन दिखाया जाता है जहां अपोनेंट वकील अपनी दलीलें दे रहा होता है कि उन औरतों ने बेरहमी से बीच कोर्ट में बल्ली को मार डाला और ये एक बहुत बड़ा जुर्म है। वो गवाह के तौर पर असाई पाटिल को कटघरे में बुलाता है। पाटिल बताता है कि जब मैं बल्ली चौधरी को कोर्ट में ले जा रहा था तब वहां कोर्ट में बहुत सी औरतें जमा हो रखी थीं। जब हम कोर्ट के अंदर पहुंचे तभी काफी भारी तादाद में मुंह ढकी हुई महिलाएं हथियार लेकर अंदर आ गईं और बल्ली चौधरी को मारने लगी। वो ये नहीं देख रही थी कि उसे कहाँ चोट लग रही है, वो बस उसे बेरहमी से मारते जा रही थी। मैंने बल्ली को बचाने की कोशिश भी की पर उन्होंने मेरे ऊपर भी हमला कर दिया था। करीब 200 औरतों ने बल्ली को बुरी तरह से मार मार कर उसे वहीं पर मार डाला और उसका अंग भी काट डाला था। अब उमेश पाटिल से सवाल करता है कि आपके पास क्या सबूत है कि इन्हीं पांच महिलाओं ने बल्ली का खून किया है। पाटिल कहता है कि मैंने इन पांच महिलाओं को देखा था और सिर्फ मैंने ही नहीं बल्कि वहां पर मौजूद राजू नाम के आदमी ने भी देखा था। अब जज सारे लोगों की बातें और दलीलें सुनने के बाद ये फैसला सुनाते हैं कि ये पांच औरतों ने ही बल्ली को मारा है और इन्हें फिर उम्र कैद की सजा सुना देते हैं। अब हम देखते हैं कि विट्ठल साहब उन औरतों में से एक औरत रुक्मणी से मिलने के लिए जाते हैं और पूछते हैं कि उन्होंने बल्ली चौधरी को क्यों मारा। अब कहानी फिर फ्लैशबैक में जाती है जहां हम देखते हैं कि रुक्मणी अपनी बेटी रितु की बच्ची के साथ घर जा रही होती है। तभी वहां पर एक औरत आती है और बताती है कि रितु को बल्ली चौधरी ने रोका था तो रितु ने उसको थप्पड़ मार दिया और उसकी कंप्लेन करने पुलिस स्टेशन गई है। अब दादी ये सुनकर एकदम डर जाती है और रितु को ढूंढने के लिए निकल जाती हैं। हम देखते हैं कि बल्ली चौधरी और उसके चमचे रितु के पीछे पड़े होते हैं और उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे पीछे भाग रहे होते हैं। दादी रितु को उससे बचाने की कोशिश करती है पर बल्ली रितु को पकड़ लेता है। फिर वो सरेआम पूरे बस्ती वालों के सामने रितु के साथ जबरदस्ती करने लग जाता है और वो उसका बेदर्दी से बलात्कार करता है। पूरा गांव ये भयानक और दर्दनाक मंजर देख रहा होता है पर बल्ली के डर से रितु को बचाने के लिए कोई भी आगे नहीं आता। बल्ली ये दरिंदगी करने के बाद भी नहीं रुकता, वो रितु को वहीं पर सबके सामने चाकू से मार डालता है। बल्ली ये घिनौना काम करने के बाद बस्ती वालों से कहता है कि अगर कोई भी मेरे खिलाफ पुलिस स्टेशन में कंप्लेन करने के लिए जाएगा तो उसका भी यही हाल होगा। तब हमें यहाँ पर समझ आता है कि बल्ली कितना बड़ा राक्षस आदमी था, उसके अंदर इंसान के जैसे कोई भी क्वालिटी नहीं थी, वो राक्षस से भी बुरा था। विट्ठल साहब ये सच जानने के बाद बहुत दुखी हो जाते हैं और सोचते हैं कि इसके आगे क्या हुआ उसे भी जानने के लिए वो बस्ती में जाएंगे। विट्ठल साहब अब बस्ती में जाते हैं तो वहां उनसे आशा की दोस्त नेहा मिलने के लिए आती है। अब कहानी फिर से फ्लैशबैक में जाती है जहां हम देखते हैं कि बल्ली और उसके चमचे लड़कियों को छेड़ रहे होते हैं। बल्ली को रोकने वाला बस्ती में कोई भी नहीं था क्योंकि वो किसी बड़े नेता के अंडर में काम करता था, तो गरीब बस्ती के लोग उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते थे। बल्ली ऐसे ही किसी भी लड़की को उठा ले जाता था और उसका रेप करके उसे वापस छोड़ जाता था। उसकी अब ये दरिंदगी बढ़ती चली जा रही थी।
नेहा बताती है कि बल्ली ने यह नियम बना दिया था कि जिस घर में उसकी नजर पड़ जाती थी उस घर से किसी लड़की या औरत को खुद चलकर उसके पास जाना ही पड़ता था। बस्ती के लोग ऐसा करने के लिए मान भी गए थे क्योंकि वो उसके रोज रोज के आतंक से तंग आ गए थे और उन्होंने सोच लिया था कि शायद यही उनका जीवन है और वो सब उसके इस नियम को मानने लगे थे। जिस दिन आशा बस्ती में लौट कर वापस आई उस दिन हमारे घर से किसी को उसके पास जाना था। हम देखते हैं कि नेहा की माँ उसे जाने के लिए रोक रही होती है और खुद बल्ली के पास जाने के लिए कह रही होती है। तभी वहाँ पर अचानक से आशा नेहा से मिलने के लिए आ जाती है। अब आशा को बस्ती के हालातों के बारे में कुछ भी नहीं पता था तो वो दोनों उसे कुछ बताते भी नहीं हैं। जब आशा अपने घर चली जाती है तो नेहा बल्ली के पास जाने के लिए निकल जाती है। आशा उसे जाते हुए देख लेती है तो उसे शक हो जाता है कि ये लोग कुछ तो छुपा रहे हैं, तो वो उसका पीछा करने लगती है। नेहा एक खंडहर जगह पर पहुंच जाती है जहां पर राक्षस बल्ली और उसके चमचे बैठे होते हैं। बल्ली नेहा को घसीटते हुए एक रूम के अंदर लेकर चला जाता है और अपनी घिनौनी सोच से भरी चीजों को उसके साथ करने लग जाता है। आशा वहीं छुपकर सब कुछ देख रही होती है, लेकिन वो उस समय कुछ बोलती नहीं क्योंकि वो जानती थी कि वो मुकाबला नहीं कर सकती। अब अगले दिन आशा पुलिस स्टेशन जाकर बल्ली के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई होती है, तो इसके लिए नेहा की माँ उस पर गुस्सा कर रही होती है कि अब बल्ली हम सबको मार डालेगा और वो तुम्हें भी नहीं छोड़ेगा। वो बोलती है कि यहाँ तुम नहीं आई हो, लेकिन हमारे साथ ये सालों से होता चला आ रहा है, तो तुम यहाँ से चली जाओ। आशा उन सब की बातों को नहीं मानती और कहती है कि वो यहाँ से कहीं नहीं जाएगी और यहीं रहकर यहाँ हो रही दरिंदगी को रोकेगी। अब वहाँ पर आशा को ढूंढते हुए बल्ली आ जाता है, तो आशा घर में जाकर छुप जाती है। बल्ली घर में घुसकर आशा को ढूंढने लगता है, तो आशा उनके ऊपर मिर्ची पाउडर डाल देती है, फिर उनके ऊपर पेट्रोल डालकर आग लगा देती है। अब आशा की ये बहादुरी देखने पर बस्ती वालों के अंदर जोश भर आता है और वो भी अब बल्ली और उसके चमचों को मारना शुरू कर देते हैं। आशा बस्ती में एक आशा की नई किरण लेकर आ गई थी। वो सबसे कहती है कि इनके खिलाफ हमें पुलिस कंप्लेन करनी होगी, तभी कुछ हो पाएगा। अब बस्ती के सभी लोगों में आशा को देखकर एक उम्मीद जाग जाती है कि वो लोग भी बल्ली जैसे गंदे, घिनौने और वाहियात इंसानों से लड़ सकते हैं, इसीलिए वो सब आशा के साथ कंप्लेन करने के लिए राजी हो जाते हैं। इसी दिन चालीस एफ I R एक साथ दर्ज हुई थी और बस्ती में एक नया सवेरा देखने को मिला था। और तब बस्ती के लोगों को एहसास हुआ कि वो लोग भी जिंदा हैं और उन सब में भी ऐसे दरिंदों से लड़ने की ताकत है। पुलिस वालों ने बल्ली को अरेस्ट उसके जुर्म के लिए नहीं बल्कि उसको बस्ती वालों से बचाने के लिए किया था। मतलब पुलिस बस्ती वालों के साथ नहीं बल्कि ऐसे नीच गुंडों के साथ थी। ये पूरी सच्चाई जानने के बाद विट्ठल साहब सोच में पड़ जाते हैं कि ये बस्ती के लोग इतने सालों से नरक में जी रहे थे और इन्हें पूछने वाला और इनकी मदद करने वाला कोई भी नहीं था। अब हम देखते हैं कि उमेश आशा को बता रहा होता है कि बल्ली के गोडाउन में बड़े बड़े बिल्डर के जो गैर कानूनी काम हो रहे थे उसकी खबर मिल गई है, तो इसके जरिए हम औरतों को छुड़ा सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि उमेश से दो लोग मिलने आते हैं और कहते हैं कि उनके पास और भी सबूत हैं, लेकिन वो बिना अपने फायदे के नहीं देंगे। अगले ही सीन में हम देखते हैं कि कुछ लोग उसी फाइल को जला रहे होते हैं जिस फाइल में उमेश ने सारे सबूत इकट्ठा कर रखे थे।
अब हम देखते हैं कि पूर्णिमा फैक्ट फाइंडिंग कमेटी से कहती है कि अब केस की सुनवाई हो चुकी है तो इस कमेटी का कोई भी मतलब नहीं है, इसलिए अब ये कमेटी बंद हो रही है। पूर्णिमा के हाथ में अब कुछ भी नहीं रह गया था क्योंकि उसके ऊपर भी दबाव बनाया जा रहा था कि वो इस कमेटी को बंद करा दे। अगली सुबह जब आशा उमेश से मिलने जाती है तो देखती है कि उमेश रस्सी से लटक रहा था। ये नजारा देखकर आशा के एकदम होश उड़ जाते हैं। उसे यकीन नहीं हो रहा होता कि उमेश ने ऐसा कर लिया। उसे पता था कि उमेश ने सुसाइड नहीं किया है बल्कि उसे किसी ने मार डाला है। तब हमें यहाँ समझ आता है कि जो दो आदमी उससे मिलने आए थे वो बिल्डर्स और पॉलिटिशियंस की तरफ के ही आदमी थे और उन्होंने सबूत मिटाने के लिए उमेश को ही मार डाला था। अब हम देखते हैं कि विट्ठल साहब आशा के पास जाते हैं और उमेश के मारे जाने का दुख जताते हैं। वो फैसला करते हैं कि वो उन औरतों का केस अब हाई कोर्ट में रीओपन करवाएंगे और वहीं उनके केस को लड़ेंगे। अब कोर्ट का सीन आ जाता है और वहां बल्ली चौधरी मर्डर केस की सुनवाई शुरू हो जाती है। विट्ठल साहब कोर्ट में पहले राजू नाम के आदमी को पेश होने के लिए कहते हैं जिसने उन पांच औरतों को खून करते हुए देखने का दावा किया था। विट्ठल साहब उससे पूछते हैं कि वो क्या करता है तो वो हिचकिचाते हुए कहता है कि उसका छोटा मोटा इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस है। विट्ठल साहब फिर खुलासा करते हैं कि राजू जी कोई आम इंसान नहीं है बल्कि वो भी एक बहुत बड़े मुजरिम हैं। इसने कई सारी चोरी, डकैती और लड़की पर एसिड फेंकने का जुर्म भी कर रखा है और कई साल जेल में भी बिताए हैं। लेकिन जिस दिन से इसने औरतों के खिलाफ गवाही दी उस दिन से ही इसके सारे चार्जेस हटा दिए गए। वो ये भी बताते हैं कि जब औरतें हमला करने आई तो उन्होंने मिर्ची पाउडर डाल दिया था और वो मुंह भी ढके हुई थी तो औरतों को देख पाना नामुमकिन था, लेकिन राजू जी ने पता नहीं कैसे देख लिया। इस तरह से ये साफ हो जाता है कि राजू जी पूरी तरह से झूठ बोल रहे थे और पुलिस ने ही उसको झूठा गवाह बनाकर पेश किया था। विट्ठल साहब अब एसआई पाटिल को कटघरे में बुलाते हैं और उससे पूछते हैं कि बल्ली कितने दिन कस्टडी में था और उसका खाना पीना कहां पर हो रहा था। एसआई पाटिल बताता है कि वो दस दिन तक हमारी कस्टडी में ही था और उसे बस जेल का ही खाना मिल रहा था। अब विट्ठल साहब एसीपी देशपांडे को कटघरे में बुलाते हैं और उससे साफ साफ यही बताने के लिए कहते हैं कि ऑटोप्सी रिपोर्ट में ब्लड रिपोर्ट क्यों गायब थी। एसीपी देशपांडे को आखिरकार सच बताना ही पड़ता है कि बल्ली के खून में अल्कोहल के ट्रेसेस पाए गए थे। यहाँ विट्ठल साहब ये क्लियर कर देते हैं कि बल्ली के कस्टडी में होते हुए भी उसे दारू पीने मिल रही थी। इसका मतलब कि पुलिस द्वारा जेल के अंदर भी उसकी अच्छे से खातिरदारी की जा रही थी। विट्ठल साहब कोर्ट में कहते हैं कि हम ये ढूंढने में पड़े हैं कि इन औरतों में से किसने बल्ली को मारा है, लेकिन ये जानने की कोशिश नहीं की गई कि आखिरकार इन्होंने मारा क्यों। सीन फिर फ्लैशबैक में जाता है जहां हम देखते हैं कि एसआई पाटिल बल्ली को कोर्ट में ले जा रहा होता है और वहां बस्ती की सभी औरतें मौजूद होती हैं। बल्ली वहां औरतों के पास रुकता है और उन्हें बुरी से बुरी गालियां देने लगता है और उन्हें धमकी देता है कि वो कुछ ही दिन में बाहर निकल आएगा तो उन लोगों को नहीं छोड़ेगा। सभी औरतों को एहसास हो गया था कि पुलिस उनके साथ नहीं है और ये सिस्टम उन्हें न्याय नहीं दिला पाएगा क्योंकि सब लोग तो बल्ली जैसे नीच और बुरे लोगों के नीचे काम करते हैं। यही सब सोच करके सभी औरतें फैसला लेती हैं कि वो बल्ली को खुद ही मारेंगी और अपना इंसाफ खुद ही लेंगी।
विट्ठल साहब कहते हैं कि हम आए दिन अखबारों में ऐसी खबरें पढ़ते रहते हैं, लेकिन हम अब इसके आदी हो चुके हैं। हमें आदत पड़ चुकी है डेली ऐसी खबरों को पढ़ने की और कुछ भी महसूस ना करने की। अगर हमारी न्याय व्यवस्था इन औरतों को सुरक्षा देने में नाकामयाब होती है तो उसे इन औरतों को सजा देने का भी कोई अधिकार नहीं है। अगर सभी लोगों की उम्मीद ऐसे ही खत्म होती गई तो आने वाले समय में इंसाफ अदालत में नहीं बल्कि सड़कों पर भीड़ के हाथों किया जाएगा। अपोनेंट वकील कहता है कि बात चाहे जो भी हो, लेकिन बात वहीं आकर अटकती है कि क्या इन पांच महिलाओं ने बल्ली चौधरी को मारा है या नहीं। रुक्मणी के अंदर सारी बातों को सुनकर गुस्सा भर जाता है और वो पूरे कोर्ट में जोर से चिल्लाकर कहती है कि हाँ, उसने बल्ली को मारा है और अगर मुझे दोबारा भी मारना पड़े तो उसे मारने के लिए पीछे नहीं हटूंगी। उन महिलाओं और पूरी बस्ती वालों पर इतने जुल्म किए गए थे कि आखिरकार उनकी चुप्पी टूट ही जाती है और वो सच बोल ही देती हैं। अब सच सामने आने के बाद वहां पर मौजूद बस्ती की सभी औरतें उठ खड़ी होती हैं और कहती हैं कि मैंने मारा है बल्ली को। उनके अंदर अब कोई भी डर नहीं रह गया था और वो पूरे जोश के साथ एक दूसरे का साथ देने के लिए खड़ी हो जाती हैं। उनकी आंखों में दिख रहा था कि उन्होंने बल्ली को मारकर कुछ भी गलत नहीं किया है, बल्कि समाज से एक गंदगी ही हटाई है और सभी औरतें एक साथ खड़ी होकर अपने आप को बल्ली का कातिल घोषित करने लग जाती हैं। मूवी के आखिर में लिखा आता है कि सबूतों और गवाह के अभाव के कारण पांच औरतों सहित सभी महिलाओं को बरी कर दिया गया। कोर्ट ने यह भी कहा कि न्याय सबके लिए समान है और यह सभी धर्म और जाति से ऊपर है। इन्हीं सब बातों के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि औरतों ने जो किया वो सही किया, पर अगर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखें तो वो गलत था। लेकिन अब कॉन्स्टिट्यूशन को संभालने वाले ही जब गुंडों के चमचे बन जाएं तो न्याय पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर आम इंसान को न्याय पाने के लिए खुद ही आवाज उठानी पड़ जाती है। मैं आपको बता दूं कि ये मूवी सच्ची घटना पर आधारित है, ऐसा सच में हुआ था। अक्कू यादव नाम का आदमी ऐसे ही रेप किया करता था और उन औरतों की आवाज कोई भी सुनने वाला नहीं था, इसीलिए उन सभी औरतों ने इंसाफ पाने के लिए खुद ही कोर्ट में घुसकर अक्कू यादव को मार डाला था। इस मूवी को जब आप देखेंगे तो आपके अंदर भी वैसे ही गुस्सा भर जाएगा जो सभी महिलाओं के अंदर भरा हुआ था। आप भी यही चाहने लगेंगे कि मैं अगर मौजूद होता तो मैं ही उसे मार डालता। तो मुझे उम्मीद है कि आप उन औरतों का दर्द समझ पाएंगे जिनके साथ ऐसा रोज होता था। हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारा सिस्टम कैसे काम करता है। वो एक रेपिस्ट को सजा देने में सालों साल लगा देता है, तो भला एक आम इंसान इस सिस्टम से क्या ही उम्मीद करे। जब किसी लड़की या औरत का रेप होता है तो या तो वो बताती ही नहीं, या तो उसके घर वाले समाज के डर से चुप रहने को कह देते हैं। अगर महिला पुलिस स्टेशन कंप्लेन करने भी जाती है तो पुलिस वाले ही कंप्लेन नहीं लिखते और कभी कभार तो खुद ही बदतमीजी करने लग जाते हैं। या फिर ऐसा होता है कि रेप करने वाला किसी बड़े नेता या प्रधान का बेटा होता है तो वो पैसे देकर आराम से छूट भी जाता है। कुल मिलाकर ये सिस्टम भ्रष्टाचार करने वालों से भरा हुआ है और ये जाल इतना ज्यादा उलझा हुआ है कि हो सकता है कि इसे सुलझाने के चक्कर में आप खुद ही इस जाल में फंस जाएं। आम इंसान बस यही उम्मीद कर सकता है कि शायद कभी सिस्टम बदलेगा। ये बात सही है कि समाज या सिस्टम को बदलना है तो खुद को बदलना पड़ेगा, लेकिन असलियत सबको पता है कि आगे चलकर हो सकता है कि उसका वही हाल हो जो उमेश का हुआ। इसलिए आम नागरिक कभी कभार खुद में बदलाव लाने के बजाय उसी बहाव में चलने का सोचता है।
अब आप बताइए कि जो औरतों ने बल्ली के साथ किया वो सही था या फिर उन्हें इंतजार करते रहना चाहिए था कि सिस्टम बदलेगा तो इंसाफ मिलेगा। आपकी इस पर क्या राय है ये हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप इस मूवी को अगर देखना चाहते हैं तो इसे जी फाइव पर देख सकते हैं और मैं चाहूंगा कि आप इसे जरूर देखें क्योंकि ये मूवी आपको समाज के एक किस्से से रूबरू कराएगी। तो ये था एक्सप्लेनेशन 200 Halla Ho movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और नमस्ते।